सब्सक्राइब के आइकन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें पिहू टीवी को और नोटिफिकेशन बैल के आइकन पे क्लिक करें हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए अज की इस वीडियो में हम सलवार की मोरी का डिजाइन बनाएंगे इसमें मैंने बुक्रम अटैच कर लिया है और इस तरह से सीधी सिलाईयां लगाते हुए उसके अंदर लहरिया बना लिया है तो चलिए अब हम इसमें डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इसके सेंटर में इस तरह से लहर बनाएंगे बहुत ही इजी डिजाइन है बिगनर्स भी इसको बहुत ही इजीली बना सकते हैं देखे मैं जो भी डिजाइन बनाती हूँ, बिगनर्स को हमेशा ध्यान में रखते हूँ बनाती हूँ ताक कि उनको बनाने में कोई प्राब्लम ना हो, ये लहर हमारी बन चुकी है, अब हम इसमें क्वार्ट रिंज के गैप पे इसी तरह से फिर से लहर बनाएंगे, जैसे यसे हमारी लहर बनी हुई है, इसके साथ ही हम क्वार्ट रिंज का गैप देते हुए, इसको बनाते हुए कम्प्लीट कर लेंगे, अब इसी तरह से क्वार्ट रिंज के गैप पे इस साइड में भी बना लेंगे, यह हमने बना लिया है, अब इसी तरह से हम यह जो ब्लैंक स्पेस है, इसको सारी को फिल कर लेंगे, दोनों तरफ से, अब हमने इतना बना लिया, अब हमारी यह वेव दोनों तरफ से टच हो रही है, बॉर्डर से, अब हम यहाँ पे इस ब्लैंक स्पेस को फिल करेंगे, य और यहां पर हम यह जो border का stitch है सीधा stitch इस पर आगे की तरफ आएंगे और फिर से quarter inch के gap पर वेब बनाएंगे और इसी तरह से बनाते हुए पूरा fill करेंगे अब यह stitch देने के बाद एक बार फिर से हम इसको इसी तरह से stitch दे देंगे quarter inch का gap छोड़ते हुए और इस space को भी fill कर करेंगे और इसी तरह से आपने दूसरी side में भी बना लेना है तो इसी तरह से बनाते हुए हमने इसको complete कर लिया है तो यह complete होने के बाद देखिए इसका कितना अच्छा look का है यह बहुती simple और बहुती प्यारा design है I hope आपको यह video अच्छी लगी हो अगर आपको यह video अच् thanks for watching, मिलते हैं next video में, till then bye bye and take care